महेंद्र सिंह धोनी बल्लेबाजी करने आते हैं और महज दो गेंद खेलने के बाद धोनी पवेलियन लौट रहे थे और उनको पवेलियन भेजने का काम किया मोहित शर्मा ने। मोहित शर्मा की गेंद पर धोनी शॉट ले मारते हैं, बॉल जाती है सीधा हार्दिक पंड्या के हाथ में, हार्दिक पंड्या कैच पकड़ लेते हैं और जैसे ही धोनी आउट हुए मोहित शर्मा ने ऊपर देखकर प्रणाम किया। हार्दिक पांड्या चुप होकर बॉल फेंक देते हैं। कोई गुजरात टाइटंस का खिलाड़ी सेलिब्रेट नहीं करता है और महेंद्र सिंह धोनी चुपचाप चेपॉक के ग्राउंड से पवेलियन की तरफ लौटने लगते हैं। धोनी जब कल आउट होकर लौट रहे थे तो मानो सब लोग शांति से उनको विदाई दे रहे थे। ये अलग बात है कि लग रहा है कि धोनी अगले सीजन में चेन्नई के लिए आईपीएल खेलते हुए नजर आएंगे, लेकिन कल जब धोनी का विकेट गुजरात टाइटंस के मोहित शर्मा ने लिया और उसके बाद जब उन्होंने ऊपर देखकर प्रणाम किया, तब लगा कि शायद मोहित शर्मा महेंद्र सिंह धोनी के सम्मान में ऐसा कर रहे हैं। हार्दिक पांड्या वो युवा खून जो सेलिब्रेट करने से कभी चूकते नहीं हैं, वो धोनी का कैच लेने के बाद एकदम से चुप रह गए, एक भी रिएक्शन उन्होंने नहीं दिया और ये सब कुछ ये दर्शा रहा था कि धोनी का ओहदा क्या है और धोनी का सम्मान अन्य खिलाड़ी कितना करते हैं। वो जानते हैं कि आदमी 41 साल का हो चुका है और 41 साल के आदमी से क्या उम्मीद की जा सकती है। और वो आदमी जब पवेलियन लौट रहा था तब एक भी खिलाड़ी हूटिंग नहीं कर रहा था, एक भी खिलाड़ी चिल्लाकर उस विकेट को सेलिब्रेट नहीं कर रहा था और यही धोनी ने इतने बरसों में कमाया है। बहरहाल इस वीडियो में इसी बात पर चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पहले नमस्कार स्वीकार करिए। वे ये वीडियो street learning dot E D U के द्वारा प्रायोजित है। स्ट्रीट लर्निंग एक ऐसा ऐप है जो आपको टेस्ट सीरीज देता है। आप टेंथ का, इलेवेंथ का, ट्वेल्थ का, नीट का, जेई का तैयारी मात्र 200 से रुपए से लेकर 600-700 तक कर सकते हैं। इनके पास 1.5 लाख सवाल का सेट होता है। अगर आप वो 1.5 लाख सवाल बना जाएंगे तो आपको टॉप करने से कोई नहीं रोक पाएगा। क्लास टेंथ में सिर्फ 1.5 लाख सवाल, ट्वेल्थ में 1.5 लाख सवाल, नीट में 1.5 लाख सवाल, जेई में 1.5 लाख सवाल, और इतने सवाल बना, बना लेने के बाद ऐसा कोई बच्चा नहीं होगा जो वो एग्जाम क्रैक नहीं कर पाएगा। बहरहाल आप इनका app street learning dot E D U download कर सकते हैं। आप इनके website street learning dot E D U dot com पर जा सकते हैं और वहां पर भी जाकर आप सब कुछ खरीद सकते हैं। अब लौटते हैं धोनी पर। महेंद्र सिंह धोनी हो सकता है कि अपना आखिरी मैच कल चेपॉक के ग्राउंड पर खेल रहे थे। ये अलग बात है कि फाइनल अभी उनको खेलना है, लेकिन चेपॉक के ग्राउंड पर खेलना धोनी के लिए कितना महत्वपूर्ण है जी आप धोनी के बातों से समझ सकते हैं। धोनी इसके पिछले वाले मैच में जब उन्होंने चेपॉक के साथ खेला था तो उन्होंने लैप ऑफ ऑनर ऑडियंस को दिया था। घूम घूम कर टी शर्ट और बॉल वो फेंक रहे थे। उनको शक था कि अगली बार इस ग्राउंड पर लौट पाएंगे कि नहीं। और महेंद्र सिंह धोनी को आउट करने के बाद कल एक ऐसा माहौल बना ग्राउंड पर कि सब लोग बस देखते रह गए। हार्दिक पांड्या ने धोनी का विकेट सेलिब्रेट नहीं किया। मोहित शर्मा जिन्होंने धोनी का विकेट लिया वो आसमान की तरफ देखकर प्रणाम कर रहे थे। और मोहित शर्मा के बारे में जो लोग उनका इतिहास जानते हैं वो जानते हैं कि मोहित शर्मा ने चेन्नई सुपर किंग्स से कितना सीखा है, महेंद्र सिंह धोनी का कितना योगदान है मोहित शर्मा के करियर को बनाने के लिए। और वही मोहित शर्मा जब कल महेंद्र सिंह धोनी का विकेट ले लेते हैं तो सम्मान में आसमान की तरफ देखकर प्रणाम करते हैं। गुजरात टाइटंस के कप्तान हार्दिक पण्ड्या सेलिब्रेट नहीं करते हैं और धोनी चुपचाप ग्राउंड से लौट जाते हैं। बाकी ऐसा लग रहा है कि धोनी अगले साल भी आईपीएल सीजन में रहेंगे, चेन्नई के लिए खेलेंगे और महेंद्र सिंह धोनी को खेलता देखने के लिए पूरे भारत के लोग बेकरार हैं। लेकिन एक सच्चाई ये भी है कि धोनी कब Instagram पर लिख आकर ये लिख दे कि I quit, कोई नहीं जानता है। इसीलिए उनके हर मैच को उनका आखिरी मैच समझकर भारत के हर राज्य के हर फील्ड के दर्शकों ने उनका स्वागत किया है। हर फील्ड में जब धोनी खेलने जा रहे थे तो लोग पीला जर्सी पहनकर उनका स्वागत कर रहे थे और यही सब धोनी ने कमाया है। बाकी हम भी यही दुआ करेंगे कि धोनी अगले सीजन भी खेलने आए ताकि हमें बयालीस साल के एक आदमी को देखने का मौका मिले जो कभी हार नहीं मानता है। धन्यवाद।